बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल नंबर 120 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल नंबर 120 है, एक मर्ज सॉर्ट प्रॉब्लम है और उसको हम थ्रेडिंग के थ्रू यूज़ करके सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और जिसके अंदर थ्रेडिंग इस तरह से हम यूज़ करेंगे कि हमें मल्टी प्रोसेसिंग का, क्योंकि आपको पता है विंडोज़ एक मल्टी प्रोसेसिंग सिस्टम है, तो हमें विंडोज़ के मल्टी प्रोसेसिंग होने का फ़ायदा भी मिले। आ, ये एग्ज़ाम्पल किस तरह से वर्क करेगी इसको हम पहले डिस्कस करते हैं पॉइंट बाय पॉइंट। बेसिकली क्योंकि विंडोज़ जो है ये एक मल्टी प्रोसेसर सिस्टम है, इसके अंदर एक से ज़्यादा प्रोसेसर्स लगे हुए हैं और फिर आप इसके अंदर ऐसे भी कर सकते हैं कि नंबर ऑफ़ थ्रेड्स रन कर सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि सारी थ्रेड्स जो हैं उसने एक ही प्रोसेसर को यूज़ करना है, एक ही प्रोसेसर का टाइम मल्टीप्लेक्स होगा on to all the threads, बल्कि आप हर प्रोसेसर के अंदर अलग अलग थ्रेड्स को रन कर सकते हैं। अगर आपके पास मल्टीपल प्रोसेसर्स हैं और हर प्रोसेसर के ऊपर अलग अलग थ्रेड आप रन करते हैं और इस तरीके से आप प्रोग्राम करते हैं अपने प्रोग्राम को, तो आप अपने प्रोग्राम को ऑप्टिमली यूज़ कर रहे हैं, रिसोर्सेज को ऑप्टिमली यूज़ कर रहे हैं। अगर आपने एक सिंगल थ्रेडेड प्रोग्राम बनाया है जो सिर्फ एक वक्त जो सिर्फ एक ही प्रोसेसर को यूज़ कर सकता है, तो ऑफ कोर्स उस केस के अंदर आप बाकी के प्रोसेसर्स को यूज़ नहीं कर रहे। तो क्योंकि अब मल्टी प्रोसेसर सिस्टम्स आम हो गए हैं, तो इसलिए इस तरह की प्रोग्रामिंग लर्न करने की आपको ज़रूरत है कि जिसके थ्रू आप किसी भी एक मल्टी प्रोसेसर सिस्टम का जो फुल पोटेंशियल है उसको यूज़ कर सकें। तो ये कैसे काम करेगा? इसमें हम ये है कि जो हमारा बड़ा टास्क है, जो भी आपका एल्गोरिदम है, उसको छोटे छोटे टास्क्स के अंदर, एक जैसे टास्क्स के अंदर सब डिवाइड कर लेंगे और फिर हर सब टास्क को कंप्लीट करने के लिए एक थ्रेड रन की जाएगी। यानी कि अगर एक बहुत बड़ी अरे है और उस बहुत बड़ी अरे को सॉर्ट करना है तो आप क्या करेंगे, उस अरे को कई पीसेस के अंदर डिवाइड कर लेंगे और हर पीस के लिए एक थ्रेड रन कर देंगे। वो थ्रेड क्या करेगी, जस्ट उतने पीस को सॉर्ट करेगी। और फिर विंडोज़ आपको क्या एडवांटेज देती है? विंडोज़ ये एडवांटेज देती है कि अगर आपके पास मल्टीपल प्रोसेसर्स हैं तो आप हर थ्रेड को एक डिफरेंट प्रोसेसर के ऊपर पैरेलली रन कर सकते हैं। तो ये हम विंडोज़ का जो एडवांटेज है इसको हम यूज़ करना चाहते हैं, इसको हम अपने एडवांटेज के तौर पे यूज़ करना चाहते हैं। ये जो पैरेललिज्म का एडवांटेज है, ये बिल्कुल वर्कर क्यू स्ट्रेटजी जो हमने प्रीवियसली डिस्कस की थी उस स्ट्रेटजी की तरह है कि जी आपके पास एक बहुत बड़ा क्रू है और सारा वर्क जो है वो उस क्रू के बीच में डिवाइड कर दिया जाता है और बाद में उन सारों का जो वर्क है उसको हम इकट्ठा कर लेते हैं।
अच्छा, फिर यही काम ऑफ कोर्स ये स्ट्रेटजी यूज़ करके आप मल्टी प्रोसेसिंग से भी ये काम कर सकते हैं कि कई सारे सब टास्क बनाएं और हर सब टास्क के लिए एक थ्रेड ना रन हो बल्कि एक प्रोसेस रन हो। वहाँ पे ये भी ठीक है, ये एफिशिएंट है, लेकिन ये उतना एफिशिएंट नहीं है जितना कि थ्रेडिंग के थ्रू ये काम किया जाए तो वो एफिशिएंट होगा, क्योंकि थ्रेडिंग के बीच में जो स्विचिंग ओवरहेड है that is very low. ये हमने प्रीवियसली भी डिस्कस किया था। थ्रेडिंग जो थ्रेड्स जो हैं वो एक लाइट वेट प्रोसेस है, जबकि आपका जो वैसे प्रोसेस है वो एक हैवी वेट प्रोसेस है। उसके अंदर जो स्विचिंग ओवरहेड है that is high, कई सारे ओवरहेड्स हैं जो हाई हैं। तो इस केस के अंदर अगर थ्रेडिंग को आप यूज़ करते हैं तो that is more efficient. अच्छा, फिर हम सॉर्टिंग के लिए क्या कर रहे हैं? सॉर्टिंग के लिए हम एक, वैसे तो मर्ज सॉर्ट हमने नाम दिया, लेकिन मर्ज सॉर्ट का सच पूरा एल्गोरिदम नहीं इम्प्लीमेंट किया। हम क्या करते हैं कि फर्स्टली लिस्ट को कई सारी सब लिस्ट के अंदर डिवाइड कर लेते हैं, फिर हर लिस्ट को सॉर्ट कर लेते हैं। वो मर्ज सॉर्ट से नहीं कर रहे, वो हम किसी भी सॉर्टिंग एल्गोरिदम से, क्यू सॉर्ट से, ऑलरेडी जो हमारे पास कह लें कि लाइब्रेरी फंक्शन है उसको यूज़ करके हम क्यू सॉर्ट की मदद से सॉर्ट कर लेते हैं। और फिर बाद में मर्ज सॉर्ट ये किस तरह से है कि जो सॉर्टेड अरेज हैं, जो सॉर्टेड चंक्स हैं, उनको हम वापस आपस में फिर मर्ज कर देंगे। मर्ज इस तरीके से करेंगे कि हमारे पास जो मर्ज्ड लिस्ट आए वो सॉर्टेड हो। तो इस तरीके से हम इसको यूज़ कर रहे हैं। तो एक तरह से ये एक्चुअली हाइब्रिड सा एल्गोरिदम है, एग्जैक्टली मर्ज सॉर्ट की तरह का एल्गोरिदम नहीं है। फिर uh, जब आप इस तरह का कोई प्रोग्राम लिख रहे हैं तो उसमें दो तीन अंडरस्टैंडिंग्स होनी मस्ट है। एक तो ये अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि जितने भी आपके पास रिकॉर्ड्स हैं, जिन रिकॉर्ड्स को आपने प्रोसेस करना है, आपके पास लिस्ट है ऑफ रिकॉर्ड्स, ठीक है, आपके पास एक मिलियन रिकॉर्ड्स हैं, तो जितने भी आपके पास रिकॉर्ड्स हैं उनको नंबर ऑफ थ्रेड्स के ऊपर पूरा पूरा डिवाइड होना चाहिए, यानी कि इंटीजर डिवीजन होनी चाहिए, रिमाइंडर मस्ट बी ज़ीरो, पूरा पूरा उसको डिवाइड होना चाहिए। और फिर आपको अगर उतने थ्रेड्स हों आपके पास जितने कि आपके पास प्रोसेसेस हैं, तो ये मोस्ट ऑप्टिमल सिचुएशन है। से अगर आपके पास एट प्रोसेसेस हैं और एट ही थ्रेड्स रन कर रही हैं तो ये मोस्ट ऑप्टिमल सिचुएशन है। अगर एट प्रोसेसेस हैं लेकिन फोर थ्रेड्स हैं तो ये ज़्यादा ऑप्टिमल सिचुएशन नहीं है। फाइव हो जाएंगी तो और ऑप्टिमल हो जाएगा, एट पे जाके मोस्ट ऑप्टिमल होगा।
फिर जब आप मल्टीपल थ्रेड्स या मल्टीपल प्रोसेसेस के अंदर काम कर रहे होते हैं तो वहाँ पे एक चीज़ सिंक्रोनाइजेशन, म्यूचुअल एक्सक्लूजन का ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है, रेस कंडीशन का ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है। तो ये जो थ्रेड्स का केस है इसके अंदर भी आपको रेस कंडीशन के ख्याल रखने की ज़रूरत है। वो किस तरह से कि जब आप अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आपने सॉर्टिंग के लिए फोर सब लिस्ट बनाई हैं और फोर सब लिस्ट के लिए एक एक थ्रेड रन की हैं, आपके पास फोर थ्रेड्स हैं, तो आपने चारों थ्रेड्स को इकट्ठा रन करना है। आ, एक थ्रेड अगर क्रिएट हो जाती है तो आपने उसको सस्पेंडेड रखना है। जब दूसरी क्रिएट होती है उसको भी सस्पेंड करना है, तीसरी क्रिएट होती है उसको भी सस्पेंडेड। जब सारी क्रिएट हो जाती हैं फिर उसके बाद आपने उन थ्रेड्स को रिज्यूम करना। अगर एक थ्रेड कंप्लीट हो जाती है और भी दूसरी थ्रेड जो है वो कंप्लीट ही नहीं हुई, वो एग्जिस्ट ही नहीं करती जिसके साथ वो उसको मर्ज करने की कोशिश कर रहा है, तो वहाँ पे रेस कंडीशन की प्रॉब्लम्स आएंगी। ठीक है, तो उसको अवॉइड करने के लिए ज़रूरी है कि पहले सारी थ्रेड्स जो हैं वो क्रिएट हो जाएं और फिर ही उनको कंकरेंटली रन करने की कोशिश की जाए। तो अगर एक थ्रेड वेट कर रही है किसी दूसरी थ्रेड के लिए और दूसरी थ्रेड अभी तक क्रिएट ही नहीं हुई, तो वहाँ पे रेस कंडीशन की प्रॉब्लम जो हैं आएंगी। तो उन प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए हमें ज़रूरी है कि हम जो भी थ्रेड्स इनिशियली क्रिएट करें वो सस्पेंडेड स्टेट के अंदर क्रिएट करें और उसके बाद जब सारी क्रिएट हो जाती हैं तो उनको फिर इकट्ठा रिज्यूम करें। ये एक और डायग्राम देखते हैं। इस डायग्राम की मदद से आप इसको मज़ीद एलेबोरेट तरीके से समझ सकते हैं। इस डायग्राम के अंदर आप देख सकते हैं कि आपने आ, एक अरे है, एक लार्ज अरे है जिसके अंदर आपके कई सारे रिकॉर्ड्स हैं, may be millions of records हैं। उसको आपने फोर इक्वल चंक्स के अंदर डिवाइड कर लिया। अब हर चंक के लिए आप एक थ्रेड रन कर रहे हैं। वो थ्रेड क्या कर रही है, उस स्पेसिफिक चंक को सॉर्ट कर रही है। जिस तरह थ्रेड ज़ीरो है, thread one, thread two, thread three, ये फोर थ्रेड्स रन हो रही हैं। थ्रेड ज़ीरो जो है वो पहले वाले चंक को सॉर्ट कर रही है, थ्रेड वन जो है वो दूसरे चंक को सॉर्ट कर रही है, थ्रेड टू थर्ड को, थ्रेड थ्री फोर। अब होगा क्या, मर्ज कैसे होगा? मर्ज करने के लिए ये किया जाएगा, जब lower two chunks for example ये पूरे के पूरे सॉर्ट हो जाते हैं, थ्रेड टू और थ्रेड थ्री दोनों कंप्लीट हो जाती हैं, थ्रेड टू और थ्री के कंप्लीट होने के ऊपर इन दोनों को आप मर्ज कर देंगे, और इसी तरह थ्रेड ज़ीरो और थ्रेड वन दोनों के कंप्लीट होने पे इन दोनों को आप मर्ज कर देंगे। आपके पास दो लार्ज मर्ज्ड लिस्ट आ गई। अब इन दोनों को अभी अगेन आप मर्ज कर देंगे। इन दोनों को मर्ज करने के बाद पूरी की पूरी लिस्ट मर्ज हो जाएगी। लिस्ट मर्ज होने पे आपकी सॉर्टिंग कंप्लीट होगी। अब जो मर्ज लिस्ट है वो फुली सॉर्टेड होगी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं आपको चार थ्रेड्स क्रिएट करनी पड़ी और फिर उनको बारी बारी सिस्टमेटिक तरीके से मर्ज करना पड़ा।